अमेजन के जंगल नौ देशें से होकर गुजरते हैं। इन जंगलों का करीब 60 फिसदी ब्रजील, 13 फिसदी पेरू, 10 फिसदी कोलंबिया और बतादे की पिर्थिवी पर जितनी जीव हैं। उसके एक तिहाई को एक साथ आप अमेजन के जंगल में ही देख सकते हैं। यहां 390 अरब पेड़ हैं जिसमें 16,000 से ज़्यादा उनकी प्रजातियां है। इतना ही नहीं यहां 400 से ज़्यादा आदमी जंजातियां भी रहती है। इन जंजातियों का बाहरी दुनिया से किसी तरह का संबंध नहीं है। आपको बता दें कि इसी जंगल में एक ऐसी नदी मौझूद है जिसका पानी हमेशा उबलता रहता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर इसके पानी में गलती से भी कोई गिर जाएगा तो उसकी मौत लगभग तय है। पेरु में मौझूद इस रहसमें नदी की खोज भूवज्यानिक आंद्रे रूजों ने साल 2011 में की थी। वै अमेशन जंगल में बड़े साप मौझूद हैं जिन्हें लोगों ने देखा है। अमेशन जंगल के आदिवासियों की माने तो यहां विसाल काई सापों का होना आम बात है। वैग्यानिकों के अनुसार एना कोंडा साप 30 फीट तक के हो सकते हैं। पेसी फोसिट दच्छि अमेरिकी खोजकरता एक अभियान के दोरान 62 फीट लंबा एना कोंडा देखा था और उस पर गोली चलाई थी। खोज के दोरान उन्होंने 70 फीट लंबा एना कोंडा देखने का दावा भी किया था। उन्होंने अपने पूरे जीवन में कई ऐसे रहस्मई जीव देखे ज साल 1992 में एक पादरी को 75 फीट लंबा साप दिखाई दिया था। अमेरिका में रहने वाले वईगानिकों का मानना है कि दुनिया का सबसे बड़ा साप टाइटोन बोवा आज भी अमेजन जंगल में जिन्दा हो सकता है। अमेजन जंगल में आज भी विभिन परकार की अध जंगल के अंदर रहती है जिसके कारण इन्हें आज तक किसी ने नहीं देखा है। यह आदिवासी लोगों पर हमला भी कर देते हैं। अपनी बस्तियों के आसपास यहां लोगों का आना बिल्कुल पसंद नहीं है। यहां एक ऐसी जन जाती भी रहती है जिसके सदस से अ inclined आतर परजातियों के बारे में हम नहीं जानते हैं। इस जंगल में हर साल हजारों लोग खो जाते हैं जो कभी वापस नहीं लोटते जिसमे से कुछ लोग खोजी दल दवारा बचा लिए जाते है। वापस आकर वह एसी कहानिया बताते हैं जिसे सुनकर सभी हैरान रह जाते हैं लोगों का कहना है इस जंगल में आदम खोर पेड़ मुझूद है जो इनसान को अपना सिकार बनाते हैं जंगल के अंदर ऐसे विसालकाय खतरनाक पेड़ है कई मच्वारे ने ऐसे पेड़ों को देखा है कुछ लोगों का यह भी मानना है अधिवासी जनजातियों इनसानों को पकड़ कर सिकार बना कर उनकी बली चड़ा देते हैं कई लोगों ने बली मकड़ियों को इनसान का सिकार करते हुए देखने का दावा भी किया है यहां जहरीले मेढग भी पाए जाते हैं जहरीले मेढग जो किसी भी इंसान की जान लेने के लिए काफी है आमेजन जंगल की बात हो और बुलेट चीटियों की बात ना हो ऐसा हो नहीं सकता इस जंगल में रहने वाली ये चीटी भी अगर काट ले तो बुलेट लगने जितना दर्द होता है इसका आकार भी किसी बुलेट के बराबर ही होता है इसलिए यह कहापाना मुस्किल है कि इसका ये नाम क्यों पड़ा इसके काटने पर होने वाला दर्द 24 घंटे तक एक समान रहता है अमेजन जंगल के नदियां में रहने वाली ये रिल्स अपने अंदर सैकडो वर्ल्ड बिजली समाय हुए हैं जो कि एक बार में 600 वाट का करंट छोड़ती है जो कि किसी भी इनसान की चान ले सकता ह ये अपनी इस बिजली का इस्तेमाल अपने सिकारियों से बचने के लिए करती हैं क्या आपको पता है एमेजन के जंगल में इगल पाया जाता है जो बहुत ही खतरनाक है और इसकी पंख लंबाई लगभग 3 फीट के बरावर होती है इसका वजन 6 किलो का होता है ये अपने वजन से दुग्रा वजन अपने सिकार को पंजे में जकड कर रख सकता है